Hello children, welcome to Gyanvi GJ part 22 और यूनिट 21 लेकर आए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Mental athletics and now time for some mental athletics. Two shapes are given such that each shape represent a natural number. Natural number represent कर रहा है ये जो शेप्स दिए हुए हैं और इनका जो सम है वो 20 है और ये वाले जो हैं दो नंबर सेम नंबर्स है, मतलब अगर फाइव है तो दोनों फाइव होंगे, अगर थ्री है तो दोनों थ्री होंगे, तो और उनका सम जो होगा वो ट्वेंटी होगा। पर ये जो दिया है ये क्वांटिटी वाला जो सम नंबर है वो इससे छोटा है, इस वाले नंबर से छोटा है और यहाँ पे इन दोनों का सम भी टेन दिया हुआ है। तो बस हमें फाइंड आउट हो ही गया है कि ये जो नंबर है ये वाला फाइव होगा और ये वाला टेन होगा, तभी ten plus five plus five is equal to twenty. और वो नेचुरल नंबर भी है, वो भी हमें ध्यान रखना है। तो बस ये हो गया हमारा टेन और ये हमारा है फाइव और फाइव। अब नेक्स्ट क्वेश्चंस करते हैं। Write the value of the shapes. अब हमने ये तो फाइंड आउट कर ही लिया, ये टेन हो गया, ये हमारा फाइव है। Once you know the value, do the following questions by replacing the shape with its value. बस इस शेप की जगह हम वैल्यूज पुट करते जाएंगे, प्लेस करते जाएंगे। यहाँ पे टेन, ये हो गया फिफ्टीन, फिर यहाँ पर है आपका ten plus this is five multiply by ten. अब आपको ये सम्स बॉडमास के रूल से करना होंगे। इसका मैंने वीडियो बनाया है, आपको और इसका डिटेल में एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप वो देख सकते हैं। सिंप्लीफिकेशन नाम से वो वीडियो है और मैं लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन डाल दूंगी। तो बॉडमास है तो पहले आपका मल्टीप्लिकेशन होगा, ये तो फाइव इंटू टेन फिफ्टी हो जाएगा, that is ten plus fifty is equal to sixty. इसी तरीके से ये वाला सम है ten plus five multiply ten minus five. इसमें भी हमें पहले ये मल्टीप्लिकेशन का साइन करना है, टेन प्लस फिफ्टी माइनस फाइव। अब प्लस करेंगे या माइनस, एडिशन पहले है तो एडिशन पहले करेंगे, sixty minus five that is fifty five. तो इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टी फाइव। ये इसका आंसर है सिक्सटी एंड इस वाले का आंसर है फिफ्टीन। इसी तरीके से ये वाला भी हो जाएगा ten multiply by ten multiply by ten multiply by ten plus टेन। बस इसको हम चारों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, फोर जीरो से वन टू थ्री एंड फोर, और इसमें प्लस टेन कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा one zero zero one zero. ये इसका आंसर हुआ। इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन करेंगे तो ये हो जाएगा टेन प्लस फिफ्थ वाला क्वेश्चन है ten plus five multiply by five plus ten. So five multiply by five is twenty five, ten plus twenty five plus ten, तो ten plus ten is twenty and twenty plus twenty five is forty five. तो फिफ्थ वाले का आंसर हो जाएगा फोर्टी फाइव। इनमें सब में आपको साइन का ध्यान रखना है तो आपके कोई भी सम गलत नहीं होंगे, क्योंकि एक बार देखने से ऐसा लगता है कि ये सारे सेम नंबर्स थे, यहाँ पे आपको साइन अलग है। ये सब डिफरेंसेस ध्यान रखना है और बहुत ही ध्यान से करना है, तो कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हुआ, क्योंकि क्वेश्चंस इजी रहते हैं पर आपको उसको सॉल्व करने का पैटर्न सही होना चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है। Analogy puzzles help us to think about the relationship between two things. The symbol means, ये जो सिंबल है इसका मतलब है is the same as और is analogous to. तो जैसे हम रेशियो प्रोपोर्शन में करते हैं ये उस तरह का है, पर ये थोड़ा सा हटके है, प्रपोर्शन एग्जैक्टली प्रपोर्शन नहीं है। तो और रेशियो एंड प्रपोर्शन के मैंने वीडियोस बनाए हैं, आपको देखना हो तो आप ज़रूर से प्लेलिस्ट में देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वाला question. For example five is to twenty five and ये जो is analogous to six is to, मतलब अब आप पहले ना इसका रेशियो बनाइए या मतलब इसका कनेक्शन या रिलेशनशिप जो भी है इससे five is to twenty five कैसे आया वो रिलेशनशिप निकल जाएगी, तो ये भी आगे का भी निकल जाएगा। तो five is to twenty five मतलब फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, मतलब फाइव टाइम्स फाइव को करा तो ट्वेंटी फाइव आ रहा है। तो उसी तरह से अगर हम सिक्स को सिक्स टाइम्स करेंगे तो थर्टी सिक्स आएगा। तो ये जो है ये इसका थर्टी सिक्स इसका आंसर हो गया। अब इसी तरीके से और भी एग्जाम्पल्स हैं। Seven is to forty nine is analogous to ten is to, अब ये सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है तो टेन टेन ज़ा हंड्रेड हो जाएगा। ट्रायंगल से हेक्सागन बनता है तो रेक्टेंगल से क्या बनेगा, मतलब हम हेक्सागन कैसा रहता है इस तरीके से, ऐसे ही ट्रायंगल से हमने हेक्सागन बनाया है और रेक्टेंगल से हमारा ऑक्टागन बन जाएगा एट साइड्स का। अब 270 का रेशियो हम निकालते हैं किसके हिसाब से, 360 डिग्री हमारा है, एक सर्कल है, उसके हिसाब से हमने अगर निकाला है तो उसके जो फोर पार्ट्स हैं, फोर पार्ट्स में हमने इसे डिवाइड करा है, तो इसका ये पार्ट छोड़ दें तो ये पूरा जो होगा एंगल 270 डिग्री होगा। इसी तरीके से तो थ्री बाय फोर रेशियो निकाला है। अगर हमें 300 दिया है तो 360 में से 300 का हमें रेशियो निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? मतलब हम इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे कि 300 हो जाए, तो हम इसको सिक्स पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो और सिक्स पार्ट्स में जब हम डिवाइड करते हैं तो ये जो 300 है ये कितना पार्ट हो जाएगा? फाइव पार्ट्स हो जाएँगे, फाइव बाय सिक्स हो जाएगा इसमें। मतलब अगर हमने एक सर्कल लिया है और उसका पॉइंट ये 360 डिग्री है तो जो 300 वाला होगा तो ये कितने पार्ट्स में डिवाइड होगा? सिक्स पार्ट्स में। तो इसका एक पार्ट अगर हम छोड़ देते हैं तो ये पूरा जो है ये 300 होगा। तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव बाय सिक्स। और ये 360 डिग्री के हिसाब से करते हैं तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। अब फोर इज टू स्क्वायर है तो डेकागन इज टू मतलब स्क्वायर की चार साइड्स होती है, डेकागन की कितनी साइड्स होती है? टेन साइड्स होती है। 180 डिग्री का जो मतलब ट्रायंगल का सम 180 डिग्री रहता है, मतलब एक ट्रायंगल है तो इसके एंगल्स का सम 180 रहता है, तो 540 किसका सम रहेगा? पेंटागन में, जिसमें फाइव साइड्स रहती है, तो ये पेंटागन हो जाएगा। फिर B is to H, D is to this, तो ये भी आपको ए बी सी डी आप करके देखिए, A B C D E F G H, मतलब आपका बी और एच का रिलेशन क्या है? एक दो थ्री फोर फाइव छोड़ के हमारा आ रहा है, तो जब हम डी के बाद फाइव छोड़ के लिखेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा? जी। आप ये करके देखें या मैं करके दिखाती हूँ, ये देखिए। अब डी से हम स्टार्ट कर रहे हैं तो one two three four five छोड़ के जी आएगा, तो इसलिए यहाँ पर हमारा आंसर आएगा जी। अब ये वाला तो बहुत easy, unscramble the words in the column on right and write down correctly in the spaces provided. The first letter of each unscrambled word reading from top to bottom spells out the answer to the following questions. So what is closed plane figure formed by three line segments is known as? First ये क्वेश्चन है, क्लोज्ड फिगर को हमने ट्रायंगल, ट्रायंगल हमारा थ्री लाइन सेगमेंट से बना रहता है। ये देखिए कैसे बनेगा, ये, ये थ्री लाइन सेगमेंट्स है और क्लोज्ड फिगर है। तो जब हम इनको अनस्क्रैम्बल करेंगे तो जो इनका फर्स्ट लेटर आएगा उन सबसे ऐसे टॉप से बॉटम तक हमारा ये टी है, यहाँ पे आर आएगा, आई आएगा, A N G L E, ये हमारा, ये इन्होंने ये भी चीज़ दी हुई है। तो बस ये वाले जो सम है ये अनस्क्रैम्बल हम कर लेते हैं।
फर्स्ट हो जाएगा टेंस, फिर आपका right R I G H T, ये क्या है? Isosceles, iso angle, number, graph, line and eight. अब हम इसको देखें, ये ट्रायंगल बन गया, ये ई यहाँ पर है, तो हो गया इस तरीके से हमारा कंप्लीट। चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में फिर जल्दी से मिलते हैं। आप लोग मेरा प्लेलिस्ट देखें, उसमें बहुत सारे मेरे चैनल पे मैंने बहुत सारे नए नए वीडियोस अपलोड करे हुए हैं। आपको जो यूज़फुल हो आप उन्हें ज़रूर से वॉच करिए और like share and subscribe my channel and thank you for watching Gyanvi GJ.